आयोध्या में एक महीने से दिखाई दे रहा तेंदुआ सोंबा रात तीन बजे पकड़ा गया कैंट छेतर में एक महीने से देरा डाले देंदुए को वन रेंज कुमार गंच और वन रेंज रदौली के 25 लोगों की टीम ने मीरन घाट पुलिस चौकी के पास पिंजड़े में कैद कर लिया वा बकरी का सिकार करने आया था इसी बीच पिंजड़े में खुद कैद हो गया आपको बता दे कि कैंट थाना छेतर में एक महीने से तेंदुआ दिखाई दे रहा था कई जंगली जानवरों को सिकार बना चुका था जिसके चलते उप्रभागी वन अधिकारी एनके सुधीर के नेतरत में कैंट छेतर में कई जगा तेंदुए की निगरानी के लिए जंगल में 20 CCTV कैमरे लगाय गये थे पकड़ने के लिए लोहे की पिंजड़े भी कई जगाओं पे लगाये थे वहीं पिंजड़े में बक्रियों को बांध कर रखा गया था आपको बता दे कि मीरन घाट पुलिस चौकी के पास लगाया गये पिंजड़े में बांधी गई बक्री को तेंदुए ने खीच कर खा लिया था सिकार के चक्कर में सोंबार बोर लगभग तीन बजे दोबारा तेंदुआ मीरन घाट से लगभग सों मीटर की दूरी पर पहुचा पिंजड़े में जैसे ही बक्री का सिकार करने के लिए घुसा वह पिंजड़े में बंध हो गया वेरा रिपोर्ट आई पियर